वेलकम बच्चों, आज हम पढ़ेंगे बेसिक कॉन्सेप्ट एलसीएम और एचसीएम पढ़ने से पहले जो आपको बेसिक कॉन्सेप्ट पढ़ना है उसके बारे में। चलिए पढ़ते हैं। आज का टॉपिक है हमारा अपवर्त्य और अपवर्तक, यानी मल्टीपल्स एंड फैक्टर्स। सबसे पहले मल्टीपल्स या अपवर्त्य। अब आप इन फिगर्स को देखिए, यहाँ पर क्या है, तीन गेंदे एक बार यानी तीन, तीन गेंदे दो बार यानी कुल कितनी गेंदे छः, तीन गेंदे तीन बार यानी कुल कितनी गेंदे हैं नौ। फिर है तीन गेंदे चार बार तो कुल कितनी गेंदे हैं बारह। तो यहाँ पर हमारा हम देख रहे हैं कि तीन का पहाड़ा बन जा रहा है, तीन को तीन, तीन दूनी छः, तीन त्रिक का नौ और तीन चौक बारह। इसी प्रकार हम ये देख सकते हैं कि तीन, छः, नौ और बारह ऐसी संख्याएं हैं जो तीन से बढ़ जाती हैं या कट जाती हैं। यही संख्याएं तीन की गुणज या अपवर्त्य कहलाती हैं। यानी मल्टीपल्स क्या होते हैं, टेबल्स। जो आप टेबल्स पढ़ते हैं वही उन नंबर्स के मल्टीपल्स होते हैं। इनको हम कैसे ज्ञात कर सकते हैं बच्चों, मल्टीप्लाई करके। जैसे तीन में एक का मल्टीप्लाई किया तो थ्री, फिर थ्री में टू का मल्टीप्लाई किया सिक्स, फिर थ्री में थ्री का मल्टीप्लाई किया नाइन। तो थ्री सिक्स नाइन ट्वेल्व जो हैं वो थ्री की मल्टीपल्स हैं, यानी तीन छः नौ और बारह आपके तीन के अपवर्त्य हैं। इसी तरह से देखिए चार आठ बारह और सोलह संख्याएं चार से बटेंगी, इसलिए ये चार की गुणज या अपवर्त्य हैं। पाँच दस पंद्रह बीस पच्चीस तीस आदि संख्याएं पाँच से बटेंगी, इसलिए ये पाँच के अपवर्त्य हैं। इसी तरह देखिए बच्चों, छः के पहले तीन अपवर्त्य क्या होंगे, तो छः में हम एक का गुणा करेंगे छः, फिर छः में दो का गुणा करेंगे बारह, फिर छः में तीन का गुणा करेंगे अट्ठारह। तो छः के पहले तीन अपवर्त्य क्या हो गए, छः बारह और अट्ठारह। इस तरह से हमने देखा कि पहले दूसरे तीसरे अपवर्त्यों को प्राप्त करने के लिए क्रमशः एक दो तीन से हम गुणा करते हैं। इसी तरह आपको देखिए कह रहा है क्या तीन बारह का अपवर्त्य है, तो हाँ, क्योंकि तीन में चार का गुणा करने पे हमें क्या मिलता है बारह। क्या चार सोलह का, क्या चार का अपवर्त्य सोलह है? हाँ, क्योंकि चार चौक के सोलह। क्या पाँच का अपवर्त्य चौदह है? नहीं, क्योंकि चौदह का जब हम गुणनखंड करते हैं तो क्या आता है एक गुणे दो गुणे सात, इसमें पाँच नहीं आता है, तो इसलिए चौदह पाँच का मल्टीपल नहीं है। अब देखिए नौ के तीन अपवर्त्य लिखो जो पैंतालीस से बड़े हों, तो नौ पचे पैंतालीस, यानी हमें उससे ऊपर की संख्या लिखनी है, तो हम उसमें छः सात और आठ का गुणा कर देंगे, तो नौ छक चौवन, नौ सते तिरसठ और नौ आठ बहत्तर। तो पैंतालीस से बड़े नौ के तीन अपवर्त्य क्या हो गए, चौवन, तिरसठ और बहत्तर।
क्या तीन का अपवर्त्य चौबीस है? इसका सही उत्तर होगा हाँ, क्योंकि आप जब तीन में आठ का मल्टीप्लाई करते हैं तो क्या आता है? आठ त्रिक चौबीस, यानी कि चौबीस जो है ये थ्री का मल्टीपल है। क्या फिफ्टी सेवन फाइव का अपवर्त्य है? तो फाइव के टेबल में फिफ्टी सेवन आएगा क्या बच्चों? नहीं। देखिए फाइव इलेवन जा फिफ्टी फाइव पचपन और फाइव ट्वेल्व जा सिक्सटी, यानी कि फिफ्टी सेवन कहीं भी नहीं आ रहा है, तो फिफ्टी सेवन फाइव का अपवर्त्य नहीं है, यानी फिफ्टी सेवन फाइव का मल्टीपल नहीं है। नेक्स्ट जो हमारा टॉपिक है बच्चों वो है गुणनखंड या अपवर्तक। देखिए पहले आप बारह गोलियों को ऐसे समूह में बांटिए कि जिसमें गोलियों की संख्या समान हो। तो देखिए पहला समूह बनेगा जिसमें केवल एक एक गोलियां होंगी, यानी बारह गुणे एक बारह। दूसरे में दो दो गोलियां होंगी तो छः ग्रुप बनेंगे, तो दो गुणे छः हो जाएगा बारह। तीसरे में तीन तीन का ग्रुप बनाएंगे तो आपका बनेगा चार ग्रुप, तो तीन गुणे चार फिर से बारह। चौथे में चार चार गोलियों के ग्रुप बनाएंगे तो तीन ग्रुप बनेंगे, तो चार गुणे तीन बारह। नेक्स्ट में हम छः छः गोलियों के दो ग्रुप बनाएंगे तो छः गुणे दो बारह। छठे में हम केवल बारह गोलियों का एक ग्रुप बनाएंगे तो यानी बारह गुणे एक बारह। हमने यहाँ पे देखा कि बारह गोलियों को हम छह तरीकों से बांट पाए। प्रत्येक समूह बारह का गुणनखंड हुआ, यानी अपवर्तक हुआ, या आप दूसरे शब्दों में कह सकते हैं कि फैक्टर हुआ। तो हम कह सकते हैं कि बारह के अपवर्तक हैं एक, दो, तीन, चार, छः और बारह, यानी ट्वेल्व के फैक्टर्स कौन-कौन हो जाएंगे? एक, दो, तीन, चार, छः और बारह, क्योंकि ये सभी नंबर्स बारह को बांट सकते हैं। बारह का सबसे छोटा अपवर्तक एक तथा सबसे बड़ा अपवर्तक स्वयं बारह है। इस प्रकार जब दो संख्याओं का आपस में गुणा करते हैं तो प्राप्त संख्या उनका गुणनफल कहलाती है। जैसे छः गुणे तीन बराबर अट्ठारह, यहाँ छः और तीन का गुणनफल अट्ठारह है। छः और तीन को अट्ठारह का गुणनखंड या अपवर्तक या फैक्टर कहते हैं। अट्ठारह के अन्य गुणनखंड भी हैं क्या? बिल्कुल, देखिए एक गुणे अट्ठारह भी अट्ठारह होगा, दो नौ गुणे नौ यानी दो नौ अट्ठारह, छः त्रिक अट्ठारह और अट्ठारह इक्यानवे अट्ठारह। तो अट्ठारह के जितने भी अपवर्तक गुणनखंड या फैक्टर्स हैं वो क्या हो जाएंगे? एक, दो, तीन, छः, नौ और अट्ठारह। ठीक, दूसरे शब्दों में हम कह सकते हैं कि ऐसी संख्या जो उस संख्या को बराबर भागों में बांट दे या काट दे या ग्रुप्स बना दे तो हम उन्हें कहेंगे फैक्टर्स। ठीक है, और हमारा अपवर्त्य क्या था? ठीक इसका उल्टा, यानी मल्टीपल्स, यानी अगर हम उस संख्या को किसी अन्य संख्याओं से गुणा करेंगे तो हमें जो प्राप्त होगा वो क्या होगा? मल्टीपल्स या अपवर्त्य। इसका ठीक उल्टा अपवर्तक या फैक्टर क्या होगा? जिस नंबर से वह संख्या स्वयं कट जाए। ठीक, आपको शॉर्ट ट्रिक मैं बता रही हूँ बच्चों, मल्टीपल या अपवर्त्य याद रखने का तरीका है कि आप सीधे सीधे याद कर लीजिए कि अपवर्त्य या मल्टीपल टेबल्स होते हैं। प्रत्येक संख्या का सबसे छोटा अपवर्तक एक तथा सबसे बड़ा अपवर्तक वह संख्या स्वयं में होती है। कोई भी अपवर्तक संख्या से बड़ा नहीं हो सकता है, यानी कोई भी फैक्टर उस नंबर से बड़ा नहीं होगा। फैक्टर हमेशा छोटा होगा और मल्टीपल्स हमेशा उस संख्या से बड़े होंगे। एक संख्या दूसरी संख्या का गुणनखंड तब होती है जब वह पहली संख्या से दूसरी संख्या में भाग देने पर शेषफल शून्य हो। यानी अगर हम उस संख्या से किसी संख्या में भाग दें और शेषफल अगर शून्य आता है तो वह संख्या, पहली वाली संख्या दूसरी वाली संख्या की गुणनखंड होती है।